नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आए आपकी डिमांड पर पूछे गए क्वेश्चनों के आंसर लेकर आए हैं। आपने हमसे क्वेश्चन किए थे कि सर हमने कक्षा बारह पास कर ली, अब क्या करें जिससे हमें जल्दी से जल्दी नौकरी प्राप्त हो जाए। तो हम आपको बताएँगे कि आप क्या करें, कौन सा कोर्स करें आप जिससे आपको जल्दी से जल्दी नौकरी आपको प्राप्त हो जाएगी। तो यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। यदि आप biology यानी जीव विज्ञान के स्टूडेंट हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन होने वाली है। हम मैथ के स्टूडेंटों के लिए भी बनाएँगे, कॉमर्स के लिए भी और आर्ट्स साइड वालों के लिए भी बनाएँगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आप बायो के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही उपयोगी होने वाला है। यदि आपने इस साल कक्षा बारहवीं की परीक्षा पास की है तो ये आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। यदि आपको सही दिशा के अनुसार बताया जाए तो आप अपने लक्ष्य की ओर जल्दी प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपको अपना लक्ष्य प्राप्त करना है, जल्दी नौकरी प्राप्त करनी है तो हमारे इस वीडियो को पूरा देखिएगा। यदि आपको सलाह अच्छी लगे तो उसका यूज कीजिएगा और अपने जीवन को सफल बनाइएगा। जीव विज्ञान के विद्यार्थियों के लिए पहला ऑप्शन होता है आप ए एन एम कर लीजिए, ए एन एम कोर्स या G N M course. A N M course ये दो साल का कोर्स होता है, ए एन एम कोर्स दो ईयर्स का कोर्स होता है और जी एन एम कोर्स तीन ईयर्स का कोर्स होता है। लेकिन ए एन एम कोर्स केवल गर्ल्स के लिए होता है, केवल गर्ल्स कर, कर सकती हैं, केवल लड़कियों के लिए होता है। और G N M, G N M लड़की लड़का कोई भी कर सकता है, तो गर्ल्स एंड बॉयज़ ये दोनों के लिए होता है। ये तीन वर्ष का कोर्स होता है और ए एन एम सिर्फ दो वर्ष का कोर्स होता है। ये दोनों कोर्सों में आप नर्स बनेंगे। ए एन एम का कोर्स करके, जी एन एम का कोर्स करके आप किसी भी हॉस्पिटल में नर्स का काम कर सकते हैं, जिससे आपको पंद्रह से बीस हज़ार रुपये मंथली सैलरी मिलने लगेगी। और आपको सिर्फ और सिर्फ दो साल का कोर्स करना है, इसके बाद आपको जॉब मिल जाएगी और आप अपनी मेहनत से दो चार साल इसे करके तीस से चालीस हज़ार रुपये आराम से कमा सकते हैं। तो ये आपके अनुभव पर डिपेंड करता है, आप कितनी जल्दी सीखते हैं उसके अनुसार आपको ए एन एम में आपको केवल लड़कियां कर सकती हैं और ए एन एम दो वर्ष का कोर्स है। इसके बाद कर सकती हैं आप जे एन एम। यदि आप पढ़ाई में थोड़ा अच्छे हैं तो आप जी एन एम कर लीजिए।
जीएनएम लड़के लड़कियाँ दोनों कर सकते हैं। ये भी एक एएनएम से जुड़ा ही रिलेटेड डिप्लोमा है, कोर्स है और इसे करने में तीन साल का समय लगता है। इसके बाद नेक्स्ट है C P M T C P M T थोड़ा हार्ड होता है, इससे M B B S doctor बनते हैं। क्या बनते हैं? M B B S doctor बनते हैं। ये डॉक्टर की पढ़ाई थोड़ी सी बहुत ज़्यादा कठिन होती है। यदि आपका पढ़ाई पे बहुत अच्छा मन लग रहा है और आप सोच रहे हैं कि हम सी पी एम टी करके या आपने biology पढ़ी है, आपका शुरुआत से ही टारगेट था कि हमें एक M B B S doctor बनना है, तो आप एम बी बी एस बनने के लिए सी पी एम टी परीक्षा देनी होती है, जिसका फॉर्म निकलता है, आप उसका फॉर्म की तैयारी करिए और उसकी परीक्षा दीजिए। यदि आप सी पी एम टी की परीक्षा क्रॉस कर लेते हैं तो आपको कॉलेज मिलेगा, कॉलेज के बाद आपको पढ़ाई होगी, उसके बाद आप M B B S doctor बन जाएंगे। तो सबसे सिंपल जो होता है आपके लिए वो ए एन एम होता है। ए एन एम में कम खर्च से और आसानी से आप नर्स बन सकते हैं। A N M G N M दोनों कोर्स होते हैं और ये लड़के लड़कियां दोनों कर सकते हैं। जी एन एम ये तीन वर्ष का कोर्स है और ये दो वर्ष का कोर्स है। ये आपको एग्ज़ाम देकर पास करना है, इसके बाद आपका कोर्स मिलेगा आपको। और इसके बावजूद भी आप कुछ और भी करना चाहते हैं, यदि आपका मन रेलवे में है तो आप रेलवे की तैयारी कर लीजिए, आपको रेलवे में अच्छी जॉब मिल जाएगी। ग्रुप डी है, लोको पायलट है, इन दो पोस्टों के लिए आप रेलवे में भी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन आपके लिए सबसे फ़ायदेमंद रहेगा A N M G N M. और उसके बाद यदि आप पढ़ाई में अच्छे हैं तो आप सी पी एम टी कर लीजिए और आप रेलवे की तैयारी भी कर सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। यदि आप ए एन एम और जी एन एम या सी पी एम टी के बारे में और जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा, आप किसके बारे में और डीपली जानना चाहते हैं, ए एन एम के बारे में या जी एन एम के बारे में या सी पी एम टी के बारे में। धन्यवाद स्टूडेंट।